नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका study के एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। constitutional amendment सीरीज में आज हम करने जा रहे हैं दो और इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट। इंपॉर्टेंट एज इन क्योंकि ये पहले के अमेंडमेंट का कंटिन्यूशन है। आपने देखा ये जो समय था, या तो यहाँ पे पंजाब में इमरजेंसी चल रही थी, पंजाब में क्राइसिस चल रही थी, या फिर नाइन्थ शेड्यूल को टाइम एंड अगेन एक्सपैंड किया जाता है, तो दोनों अमेंडमेंट उसी से रिलेटेड है। जैसे कि आपने देखा काफ़ी ज़्यादा अमेंडमेंट्स हम कर चुके हैं, इनफैक्ट आपको रिवीजन करते रहना चाहिए। इसके पीडीएफ्स आप मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। At the rate Kapil live से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, at the rate Kapil Sikka पे। जुडिशियल exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं, इन्हें जरूर परचेज कीजिएगा। चलते हैं सिक्सटी सिक्स अमेंडमेंट नाइनटीन नाइनटी की तरफ। देखिए जैसा आपको याद होगा नाइन शेड्यूल लाया गया था। नाइन शेड्यूल क्यों लाया गया था? जिससे कि गवर्नमेंट सोशो लीगल रिफॉर्म्स कर पाए, ठीक है, लैंड रिफॉर्म्स कर पाए, साथ ही साथ गवर्नमेंट जो है वो नेशनलाइजेशन कर पाए, बाद में इसको यूज़ किया गया इसीलिए, और जितने भी एक्ट्स इसमें डाल दिए जाते थे वो जुडिशियल रिव्यू के बियॉन्ड होते थे। अब आपको याद होगा मैंने आपको पहले भी बताया, I R Coelho case में कोर्ट ने 2007 में ये कह दिया कि यहाँ पे इनका जुडिशियल रिव्यू जो है वो वेरी मच पॉसिबल है, इनफैक्ट कोर्ट कभी भी इनका जुडिशियल रिव्यू कर सकती है। तो इस तरह से क्या हुआ, नाइन शेड्यूल को यहाँ पे एक्सपैंड किया गया और फर्दर और लॉज जो है लगभग 20 से 25 स्टेट लेजिस्लेचर्स ने यहाँ पे लॉज जो हैं वो डाले, लैंड रिफॉर्म से लैंड सीलिंग को लेके, एग्रीकल्चर लैंड को लेके, तो लॉज है वो इंसर्ट किए गए ताकि वो चैलेंज ना किए जा सके। याद होगा 1990 से जस्ट पहले ही मिनेरवा मिल्स केस आया, या फिर उसके बाद आप देखेंगे वामन राव केस आया, वहां पे भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम शेड्यूल नाइन को, शेड्यूल नाइन का हम कंप्लीट जुडिशियल रिव्यू कर सकते हैं, लेकिन फाइनली I R Coelho में स्टैब्लिश हुआ कि हाँ किया जा सकता है। तो तब तक स्टेट गवर्नमेंट जो है वो लॉज डालती रही थी, सेंट्रल गवर्नमेंट पार्लियामेंट जो है वो इसमें लॉज डालती रही थी। तो इसी से रिलेटेड था, आपने देखा कि आंध्र प्रदेश, बिहार, गुजरात, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु की जो यूटीज़ हैं, इन्होंने नाइन शेड्यूल में लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड काफ़ी लॉस जो हैं वो डाल दिए। अब इससे क्या हुआ, इससे उनको कुछ बेनिफिट्स मिल गए, वो उन लॉज को इंप्लीमेंट कर पाई, सो जुडिशियल रिफॉर्म्स, वहाँ पे लीगल रिफॉर्म्स हो पाए, लैंड रिफॉर्म्स हो पाए, और लोगों की जो पावर्टी की प्रॉब्लम है उसको रिजॉल्व करने की कोशिश की गई। तो इतना ही था बस, बहुत ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है। सेवेंटी सेवन अमेंडमेंट आपको याद होगा कि हम 356 में बार बार पढ़ते आ रहे हैं कि स्टेट के केस में इमरजेंसी या कॉन्स्टिट्यूशनल ब्रेकडाउन के केस में इमरजेंसी जो है तीन साल रहेगी। आपको याद होगा हमने सिक्सटी फोर्थ अमेंडमेंट में भी ये बात समझी थी कि पंजाब के केस में क्या किया, उसको साढ़े तीन साल, तीन साल और छः महीने किया गया। लेकिन जब इलेक्शन कमीशन से पूछा गया कि क्या क्या यहाँ पे इलेक्शंस किए जा सकते हैं, आपको याद रखना होगा जब भी इलेक्शन कराने होते हैं किसी भी स्टेट में पार्लियामेंट को या स्टेट को, तो वहाँ पे प्रेसिडेंट जो है वो इलेक्शन कमीशन से पूछते हैं कि बताइए यहाँ पे सही है समय इलेक्शन कराने का समय। जैसे कि जम्मू कश्मीर में पूछा गया था 2020 में कि इलेक्शन कराए जा सकते हैं, तो इलेक्शन कमीशन ने कहा नहीं अभी हम प्रिपेयर्ड नहीं हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे कि जो इलेक्शंस हैं वो इलेक्शन कमीशन के एडवाइस पे कराए जाते हैं। तो पूछा गया कि क्या पंजाब में इलेक्शन कराए जा सकते हैं, इलेक्शन कमीशन ने कहा नहीं, अभी सही समय नहीं आया है, हम यहाँ पे अभी इलेक्शंस नहीं करा सकते, हमारे पास इतना मैन पावर नहीं है, या फिर हम कहें कि अभी वहाँ पे वॉलेटिलिटी बहुत हाई है, बहुत ज़्यादा वायलेंस है अभी भी, तो इलेक्शन कमीशन अभी ऐसा कोई स्टेप नहीं लेगी जिसकी वजह से क्राइसिस हो। इलेक्शन कमीशन ने यही कहा कि पहले आप डेमोक्रेसी को रिस्टोर कीजिए, पहले आप लॉ एंड ऑर्डर को रिस्टोर कीजिए और फिर हम इलेक्शंस वहाँ पे कराएंगे। अब साढ़े तीन साल आप देखो, आपको याद होगा 1987 से निकल चुके थे और यहाँ पे जो इमरजेंसी है, स्टेट इमरजेंसी है, वो लागू थी। अब एक पंजाब के लिए फिर स्पेसिफिक क्लॉज ऐड किया गया, फिर से अमेंडमेंट लाया गया। इस अमेंडमेंट को हम कहते हैं 67th अमेंडमेंट, और यहाँ से ये बात इंश्योर की गई कि फिर से अगले छः महीने के लिए इमरजेंसी जो है वो इन्वोक की जाए, और यहाँ पे इमरजेंसी फिर से छः महीने के लिए इन्वोक की गई इस कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज के द्वारा। तो 356 क्लॉज 4 में प्रपोज किया गया एक चेंज कि पंजाब में इमरजेंसी जो है वो चार साल तक लगाई जा सकती है क्योंकि पीसफुल इलेक्शंस पॉसिबल नहीं है। यही जानना था मैं दोनों अमेंडमेंट के बारे में, आशा करता हूँ क्लियर हो गया होगा। मिलेंगे अगले अमेंडमेंट की सीरीज में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.